हेलो फ्रेंड्स वेलकम प्रेंगें इन्फो टेट टेक्नियर क्लासी तो फ्रेंड्स आज की वीडियो काफी इंपोर्टेंट होना वाली है इसमें आपको मैं हंड़र कोश्चन्स तो डिटेल्स में समझाऊंगा जो की बार-बार एक्जाम में पूछे जाते हैं तो इस वीडियो का ब mental script की देखेंगे तो आपको बेर्स इंपोर्टेंट हो जाती है तो इसे घालेस कहलाती है यहां कोश्चन्स पुछना चारा है तो मैं हैं आपको यह इंगलिस इंपादежд के चना आयता हूं कि when tolerance is given on one side of the original dimension it is cold तो हम उसे क्या बोलेंगे देगे हमने हमने हिंदी में options रखते हैं मैं आपको इंगली से बताऊंगो साथ में तो यहाँ पर एक पक्षिय tolerance का मतलब है जो एक पक्षिय tolerance होती है वो एक तरफा होती है और यानि कि जिसको हम बोलते है यहाँ पर जो है दुए पक्षिय उसको बोलते है बाई लेटर टोलेंज तिरी पक्षिय जो है तीन तरफ टोलेंज दी जाती है और यह options है इन में से कोई नहीं तो मैं आपको इसका right answer पताता हूं friends इसका right answer होगा हमारा a होगा एक पक्षिय टोलेंज का मतलब है यूनि लेटर टोलनाज उसको आप याहाद रह्कें यह हमारी unilater toll Lions होती है तो इसका answer A, friends, इसका answer A होगा, first answer, ठीक है, इसके बाद हम चलते हैं, second questions पे, second questions भी आपके सामने screen पर है, और सारे questions कापी important है, देखे, questions क्या है, questions दूसरा है कि, आकार की अधिक्तम सीमा और आकार के न्यूंतम सीमा के बीच का अंतर है, तो यहाँ पर जो इसका answer है, मैं आपक इसके answer होता है, उसे हम tolerance कहते हैं, तो यह questions भी काफी important है, और आपके exam में कहीं पर भी आ सकता है, इसके बाद, friends, हम जो है चलते हैं, next जो है questions पे, तो next questions भी काफी important है, और इसी टाइप से questions देखे, बार-बार exam में पूछ जाते हैं, तो यहाँ पर आपको चाहिए, थरर questions क् यहाँ पर कहा रहा है कि, अंत वीनियम नेता, आम तोर पर खाले सन पर लागू होती है, तो यहाँ पर इसका जो answer होगा, तीसरे का वह हमारा B होगा, बड़े पैमाने पर, mass productions में हम interchangeability, देखें, इंगली से भी पढ़ता क्या, interchangeability जो होता है, वह हम mass productions में use करते हैं, तो इसक आप अपनी notebook में भी note कर सकते हैं, और इस video को आप 2-3 बाहर देखेंगे, तो आपको 100 questions जो है definitely याद हो जाएंगे, इसके बाद हम चलते हैं fourth questions पर, fourth questions सामने आपकी screen पर है, questions को पढ़ें, और देखें, आप questions क्या कर रहा है, कि निमलिकित में से कौन सा, सबसे कठोर, करतन, आउजार समग रही है, यानि कि अपर cutting material जो सबसे hard है, options A में यहां देखें क्या दिया हो है, options A में carbide दिया गया, options B में diamond दिया गया, और C में stelite दिया गया, D में high speedy steel, तो fourth का जो answer होगा, हमारा diamond होगा, इस options के हिसाब से right answer हमारा diamond होगा, तो friends, यह आपने info टेड यूट चैनल हमारा भी तक subscribe नहीं है, तो चैनलों को subscribe कर लें, उसमें भी आपको काफी questions मिल जाएंगे, आप साथ हमारे telegram के साथ उड़ेंगे, तो वहां ते भी आपको आपको नहीं नहीं information देते रहते हैं, technical exam से related, और जो जोब के regarding, तो आप telegram को ज़रूर जोइन करें, इसके प 5 questions देखें, निमलिकरित में से कौन सा करतन ओजा, ऐलुमूनियम आकसाइड से बना होता है, तो जो 5 का answer है, वहमारा है, C, sorry, D answer है, ceramics, ceramics, ceramics के एक पत्थर जैसा टूल होता है, इसका यूजर हम ऐलुमूनियम आकसाइड बनाने लिए करते हैं, इसके बाद, friends, हम चलते हैं 6 questions पर 6 questions आपके सामने है, 6 questions देखें कि क्या है, कि 6 questions है कि triple परारम भी चूड़ी, पर lead और lead कॉमा है, कॉमा लिखा है, friends, कॉमा पिछ होती है, तो triple start trade में lead और pitch होती है, मैं आपको बता दू, 3 गुनी होती है, यदि triple start कहता है, तो, देखी है, triple start होता है, तो 3 से multiply करेते हैं, ठीक है, इस type से questions को याद रखें, exam में हो सकता है, किसी भी exam में, हम दो questions आजाए, इसके बाद ہम चलते है, 7 questions के 7 questions है, 7 questions है, Vermeer ऐा प्रोटेक्टर से, 7 questions है पढ़े, 1 रॉन्यक्र प्रोटेक्टर का प्रिजृग क्षान मापने के लिए के लिए खिया जा है, A options, Angle है, B options, L इसके बाद हम चलते है 8 questions पर 8 questions देखें क्या क्यता है कि यहाँ पर कह रहा है कि 8 questions में दुरुगटन से बचने का सरोत्वत्तम तरीका क्या है दुरुगटन से बचने का यह वह यह वह आपिंधि इसका आंसर हुआएगा एक मीट्री माइट्र में थिंबल का पूरा चक्कर खाली सान आगे बढ़ता है तो इसका जो आंसर है वह हमारा होगा 0.0 यहाँ पी मैं आपको उता है था हूँ 0.050 यानि कि 0.050 mm एक जो चक्कर चलता है वह हमारा अपनी जो पीछ के अनुसार चलता है यहाँ पीछ उसकी 0.5 है तो 0.5 भी आगे बढ़ता है तो 9 का आंसर भी क्लियर हो रहा है इसके बाद हम चलते हैं नेक्स जो है कोश्टन से नेक्स कोश्टन सामने आपकी स्कीन पर है कोश्टन क्या है कि देखी कोश्टन से आपको परणा चुना दस बढ़ता है कि अनुसार सिलिक गेज का एक खास सेट पर योग होता है जिसमें खाली सान होते हैं तो उसमें 112 पीस होते हैं ऐसा लिखाता एक्जाम में M 112 ठीक है इस ताइप से भी लिखा सकता है वो भी आंसर इसका सही होगा इसके बद हम चलते हैं next जो है questions पर तो next questions लेकी क्या आता है next questions 11 questions है 11 questions है लेकी क्या ब्रइट से हैं हम पढ़ते हैं questions को questions लेकी क्या कर रहा है hexa blades से है hexa blades के cutty's, cut, nickers ताटों के बीच की दूरी को blade की खालीसतन के रूप से जाना जाता है तो मैं आप उसका आंसर आपको बता दूँ 11 का आंसर होगा पीछ इसका आंसर है और ये questions भी exam में बार बार repeated किया जाता है इसके बाद हम चलते है next questions पर 12 questions पर 12 questions देखे क्या गयता है questions half net करेविधी से है तो half net करेविधी खालिसतन मसीन में पाई जाने वाली एक करेविधी है तो मैं आपको उसका आंसर तरता हूँ उसका आंसर है late late machine में half net करेविधी जो है अपना ही जाती है यानि कि पाई जाती है इसके बाद हम चलते है next question पर 13 questions पर 13 questions भी आपके सामने है 13 questions देख रहे हैं क्या कहता है कि यहाँ पर questions कहा रहा है कि निमलिकित में से कौन सा late center का परकार है तो यहाँ पर यह देखे बोल center लिखा है half center लिखा है, pipe center लिखा है और all options लिखा है तो इसका जो आंसर होगा all options होगा यह सारे के सारे जो हमारे late के center होते है तो यह questions भी exam में इस type से पूछ लिया जाता है इसके बाद हम चलते है 13 के बाद 14 questions पर 14 questions क्या है सामने आप देखें 14 questions है कि यहाँ पर 50 mm की बार को 25 मीटर 25 मिनट की गती से एक खरागपट टानोन किया जाना है तो rpm की गढ़ना करें तो इस rpm की आप गढ़ना कैसे कर सकते हैं मैं friends आपको बता देता हूं तो फिलाल के लिए 14 का answer हो का मैं आप बता दू 159 आगा कैसे करते हैं कि यहाँ पर rpm निकालना है तो यहाँ पर cutting speed का जो हम formula लगाते है cutting speed बराबर जो होता 5 गुना D इसमें लगाते हैं 1000 क्योंकि मिलीमिटर में question दिया रहा होता तो 1000 लगाते हैं इंच में देता तो बाहर लगाते हैं अभी हम यहाँ पर rpm निकालना तो n का मान हम न बराबर होता हमारा rpm क्या होता फ्रेंट न बराबर rpm अब इस formula का coding इस जो है इनको put up कर देंगे तो आपका answer 159 आजाएगा तो 14 questions को आप इस formula से कर सकते हैं इस पर मैंने वीडियो बना ही है आप इस वीडियो को watch कर सकते हैं इसके बाद हम चलते है 14 के बाद 15 questions के 15 questions भी देखें सामने questions है questions क्या है कि एक अखराद पर multi-start tool काटने के लिए इनमें से किसका परियोग किया जाएगा तो एक options है कि dika करेंगे, stripped dika करेंगे, single point tool का chaser करेंगे तो यहाँ पर जो इसका answer होगा friends, यहाँ होगा हमारा single point tool का हम use कर सकते हैं और चेजर भी हो सकता है, इसका answer तो दो इसका answer है 15 का, इसके बाद हम चलते है next questions भी काफी important है जैसे कि आपको बता रहा हूँ, सारे questions important है, इन questions को आप अपनी notebook को भी note कर सकते हैं 16 questions देखे क्या कहा रहा है, कि यहाँ पर roughing tool का प्रियोग आम तोर पर कब किया जाता है, तो roughing tool का जो प्रियोग है, तो friends 16 का B answer होगा जब अधिक stoke में धादु को हटाना हो, तो यहाँ पर हम roughing tool का use करते हैं इसके बद हम चलते हैं, next 17 questions के 17 questions देखे हैं क्या निकल आता है, 17 questions है कि set over withy द्वारा taper काटने के दोरा निबली कित में से कौन सा center संयुक्त होता है तो options में ball center दिया गया है, half center, plane center, revolving center दिया गया है, तो इसका जो answer होगा, अब हम रहा होगा A, ball center का हम use करते हैं तो इसका जो answer होगा C, चिपड को तोड़ना और छोटे खंड करना, यानि कि break the chips into the short segments तो यहाँ पर हमारा short chips को तोड़ने के लिए, बागों में बाटने के लिए हम chip breaker का use करते हैं, इसके बाद हम चलते हैं next, 19 questions, 19 questions सामने आपके सिंगे पर हैं, तो खराद machine से questions है, यहाँ पर क्या क्या रहा है, एक खराद उपकरन का front के लिए रहा है, सेंगल 8 degree है, और back के जो 90 में सुझे हम माइनस करते हैं, 8 प्लस 15 को हम जोड़ देते हैं, तो जैसी हम इसको गटाएंगे तो आपका जो इसका answer होगा, इसका answer होगा, 67 degree, इसके बाद हम चलते हैं next questions पर 20 questions पर 20 questions लेके क्या करा है, 20 questions है कि यहाँ पर एक कारत जिसकी कटाई गती चुनाओ पर कोई पर करती है, वो हमारे बर्किस पर डाय पर नहीं निर्बर करती है, जबकि मेटर पर भी करती है, उप्रन की सामगरी पर करती है, किये जाने वाले ख्रात के कारे पर भी करती है, तो इसका जो answer होगा, 20 का, फिर 20 के पर चलते हैं 21 questions पर, 21 questions जो है नरलिंग से हैं, और नरलिंग से नरलिंग करते हैं, गरिप बनाने जो नरलिंग की जाती है, इस टाइप से हम जब किसी आपने जोग पर, राउंड जोग पर हम ऐसे गरिप बना देते हैं, तो वह हमारे एक नरलिंग का प्रोसिस होता है, यह निकि नरलिंग की जाती है उस चीज़ पर, तो यह भी questions के यह भी questions काफी important है, so friends, 22 questions का जो answer होगा, देखिए, मैं आपको बता दूँ, कोण यह work piece को हमें यादी turning करनी है, कोई भी work करना late machine पर, तो यहाँ पर D answer होगा, phase rate, ठीक है, तो 22 का जो answer है, हमारा D है, इसके बाद हम next question पर चलते हैं, इसके बाद, तो next question है, 23 questions देखते हैं, क् कहने करता है, कि angle plate बनाने के लिए, निम्ड में से की सामागरी का उप्योग किया जाता है, तो यहाँ पर options है, कोपर, aluminium, cast iron, brass, तो मैं आपको इसका answer होगा, 23 का जो answer होगा, हमारा cast iron होगा, डरवा लोहे का हम use करते हैं, इसके बाद हम चलते हैं, next questions पर, next questions 24 questions है, तो 24 questions देख खरार पर चूडी कातने के दोरान, खालिस्तन तूल कहला जाने वाले पत में चलता है, तो कौन सा पत है, याई किस दिशा में वो चलता है, किस location में चलता है, तो यहाँ पर rack में कहे रहा है, और यहाँ पर cyclide कहे रहा है, हए तो 24 का जो answer है, हभा है, हैँलिक्स और तो यहा विदी के तो क्यानिक दिखाता है कि 25 है कि निमली कितमें से कौन सा एक टेपर टनिंग विदी है तो टेपर टनिंग हम लेट मेशिंज पर करते हैं कैसे कैसे करते हैं देखे ओप्शन में दिया गया है तो यहां पर डी इसका अंसर होगा हम तीनो ही विदी से लेट मेशिंज पर हम आपने के लिए करते हैं साइन बार का पर्योग जो हम यूस करते हैं अगर हम ओप्शन को देखें तो हमारा बी होगा एक्स्टरनल जो भारी टेपर होता है उसका यूड उसको चैक करने के लिए हैं इसका angle को check करने के लिए हम sign bar का use करते हैं इसके बाद हम 27 पर question चाहते हैं 27 questions है कि इस पार पहिमाने की reading से ठिकता होती है तो इस पार पहिमाने की reading जो होती है हमारी 0.5 mm होती है यानि कि इसकी 0.5 mm होती है वो हमारी जो है इसकी LEAST तो यहाँ पर list count होती है या आप इसको याद रखें तो list count हमारी 0.5 mm होती है steel load की यही questions पूछना चाहरा है इसके बाद 28 questions है 28 questions क्या है कि निमलिकित में से कौन सा एक अलोह धातू है तो यहाँ पर cash turn भी दियागा है पिटवा लोह इस steel दियागा है इसके बाद 20 के बाद 20 के बाद 39 के बाद हम 30 questions चलते हैं 30 questions है एक में चूड़ी से यानि कि एक में चूड़ी का अंतरकत कौन जो है माना जाता है कौन सा है तो एक में चूड़ी का जो एंगल है फ्रेट्स देख सकते हैं एक में थ्रेड का एंगल तो यहां पर देखें उच उत्पातकता बहतर गुर्मकता कम अप्वे हैं और सभी विकल्प है तो यहां पर इसका जो answer होगा हमारा डी answer सही होगा यानि कि यह all options जीवें सही answer है तो यह सारे के सारे CNC machine के हमारे जो है एक परमुख जो है stop करने की होती है यह हमें देखना होगा तो 32 का जो answer reference होगा हमारा है M00 यदि आप लगा देंगे machine के अंदर तो वह हमारा program जो है stop हो जाएगा तो यह questions भी important है इसके बाद हम चलते है next 33 questions पर 33 questions है निमली कित्मे से कौन से CNC machine का लाब नहीं है तो यहाँ पर मैं आपको directly इसका answer बताता हूं इसका answer है machine की उचलागा जाने की machine की उचलागा लाब नहीं है क्योंकि जो CNC machine होती है वो costly होती है इसलिए यह इसका लाब नहीं है इसके बाद हम चलते है next 34 questions पर 34 questions देखे क्या कहता है कि यहाँ पर कहता है कि भाग के आकार पर tolerance को wind digit करने का audition होता है क्या होता है तो 34 का जो मैं आप answer बता हूं तो यहाँ पर C होगा आवश्रक्त है अनुमिया आकार तूर्टी के भीतर निर्मान करना तो यहाँ पर जो हमारा product है उसको within requirement जो हमारी permissibility होती है size error होता है उसी के अंतरगत बनाने को जो हम parts की tolerance जो है रखी जाती है इसके बाद हम चलते है next questions 35 आएगा तो 35 questions देखे आप क्या गयता है 35 है कि insert type tool में insert की आकर्टी कैसी होती है देखे यहाँ पर square भी होती है circular भी होती है तो इसका answer होगा 35 का D तो D इसका हमारा right answer होगा इसके बाद हम चलते है next questions next questions देखें आप क्या कहता है questions 36 questions है जो कि काफ़ important है मैं उसको पड़कर सना जेता हूँ 36 questions है कि लोहा आरी के blade के दाते set किया है तो मैं आपको इसका answer बताता हूँ 36 का 36 का answer है A blade और workpiece के बीच घर्षन को कम करने के लिए जो हम दातों की जो setting करते हैं जिक जक setting जिस साइट की होती है तो यहाँ पर A इसका answer होगा 36 का चलिए 36 के बाद हम चलते हैं 37 questions पे 37 भी आपके सामने है questions जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ सारे important है 37 questions यहाँ पर क्या कहता है question है कि एक चैनी को workpiece में गड़ा करने की संभावना है जदी लिए कि चैनी को अभी यूज करते हैं यह वो क्या चीज होगा कि वो ज़्यादा गड़ा करेगी यह ज़्यादा वर्कपीस के अंदर जाएगी तो मैं आपको इसका answer तता हूँ 36-7 का 37 का होगा जुकाओ कोण अधि यदि चैनी का जुकाओ कोण अधिक है तो वह जो है अगर हम चैनी इस टाइप से हम यूज करते हैं चैनी देखे फेंट इस टाइप से कि एक जो है यहाँ पर 38 के रहा है कि एक एक एल्मोनियू के वर्कपीस को गिजने के समय आप कौन सी रेती उप्योग करेंगे तो वैरी वैरी मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन से हैं इसको आप याद रखे बार बार पुछी जाता है से जुकत वह सोटेंड फा तो सिंगलक फारफ से हो एकौसिस आ चुका है तो 399 की टेपर शैंक ड्ट को खाल सलके मध्य में स्फेендल मशिन स्पेंडल से हताया जाना चाहिए तो यहाँ Philippe तो मैं आपको इसका आंसर होगा वह होगा ड्रिफ्ट के दुआरा हम मशीन के स्पेंडल से जो है डिल बिट को हटाते हैं तो इसका अंसर होगा हमारा ए चलते हैं इसके बाद हम चलते हैं नेक्स जो है तो 40 का जो राइट अंसर होगा हमारा ए होगा फ्रेंड्स ए इसका राइट अंसर होगा रैक अंगल आगे की तरह बनता है यह आप याद रखें जिसके दुआ जिसके दुआरा जो चिप्स भार निकलती है इसके बाद हम चलते हैं 41 कोश्टन पर तो 41 कोश्टन भी आपके साम को फिनिश करने की कि लिए हमारी जो है रीमर के द्वारा की जाती है इसलिए हम रीमिंग कहते हैं तो इसका आंसर होगा इसके बाद हम चलते हैं 42 कोश्टन पर 42 कोश्टन यहां पर क्या कहता है कि निमलिकित में से किसका परियोग बहु उतपादन जोग का इस्थान निर्दारित करने टूल को गाइड करने के लिए किया जाता है और इसका आंसर होगा हमारा जिक होगा जिक का हम यूज करते हैं यहां देखे क्या करा है टूल को गाइड करता है वर्कपीस को निर्दारित करता है साथ में टूल को भी गाइड करता है वह हमारा जिक होता है लबकि फिक्चर हमारा केवल जोग को पकड़ता है इसके बाद हम चलते हैं, 43 questions, sorry, 43 questions क्या है कि खरात पर कौन सा कार है नहीं किया जा सकता, यदि work piece को candle के बीच रखा गया हो, तो मैं आपको इसका directly answer बताता हूँ, इसका answer होगा हमारा B, parting of हम नहीं कर सकते, यदि हमने किसी जो को late machine पर बांदा है और उसको spendle के साथ touch किया है, तो हम parting of नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हम ये काम नहीं कर सकते, बागे thread भी हम काट सकते हैं, earning भी कर सकते हैं, और ये undercut भी लगा सकते हैं, इसलिए इसका answer B होगा, 43 के बाद हम चलते हैं, 44 questions पे, 44 questions देखते हैं, निकल जाता है, 44 है कि खराद उपकरण पर पर परियोग, खराद उत्परण पर पर परदान किया गया, कौन सा कौन वर्कपीस के साथ उपकरण के मुख्या भाग को रगणने से बचाता है, very most important questions है, ये वाला very important questions है, बार-बार repeated questions है, 44 का जो answer है, हमारा clearance angle है, clearance angle यदि हम नहीं देंगे, तो वह खराद जो हमारा वर्कपीस होगा, उसके लगड़ खाएगा, ये questions बार-बार exam में पूछ लिए जाता है, इसको आप याद रखें, 45 questions देख लेते हैं, 45 क्या है, 45 है कि most taper का आकार होता है, most taper कितने number में पाई जाती है, कितने size में पाई जाती है, वह हमारी 0 से 7 number पाई जाती है, तो 0 से हमारे 7 number तक, friends, most taper पाई जाती है, इसको याद रखें, औरने स्रेक्टी जैसे exam में काफी बार questions पूछ जाता है, 46 questions हम देख लेते हैं, 46 क्या कहता है, 46 में काम करने का सिद्दान्थ 40 तरबर रदा रिखें, तो इसका answer जो है right मैं आप बता दू, net or bolt पे रदा रिखें, कोई बच्चा stud नहीं लगाएगा, bolt नहीं लगाएगा, नहीं इसको यह तीनों नहीं लगाएगा answer, direct हम इसका net bolt लगाएगा, यह options में आता है, तो इसका भी clear हो गया होगा, इसके बाद हम next question में प्रटते हैं, friends, next question देख लेते हैं, next question 46 के बाद देखें, friends, थोड़ी mistake है, तो 46 के बाद हम direct भी आपको 47 ब ले चलते हैं, क्योंकि 46 दो बार questions है, तो 47 questions देखें, क्या कहता हैं, तो यहाँ पर questions है, कि वह खराद भाग जिसका परियोग, cut की घराई देने के लिए किया जाता है, तो 47 का जो answer, friends, वह हमारा है, cross slide, cross slide का हम use, cut की घराई देने के लिए करते हैं, late machines पर, तो 47 बे किलिए रुआ, 48 questions हैं आपके सामने, तो questions यह भी important है, questions क्या हैं, हम देख लेते हैं, जब turning के दोरान, अधिकतम सामगरी को हटाना हो, लेकिन सामान टूल, जीवनावदी भी बनाए रखनी हो, तो क्या किया जाना चाहिए, तो options को आप पढ़ें, मैं आपको directly इसका answer बता देता हूँ, तो इसका answer है cut की गहराई, cut की गहराई बढ़ाने से जो हमारी जो इसकी जीवनाव दिया है, बनी रहती है cutting tool की, ठीक है friends, cut की गहराई मतलब ऐसा है कि जादा जादा हम cut उसमें लगा सके, चलिए, इसके बाद हम चलते है next जो है 49 questions पे, 49 questions देख लेते हैं क्या निकल का आता है, 49 एकी मिर्दू स्पात वर्क पीस की turning के लिए चिपड गठन का उत्तम रूप है, तो यहाँ पे इसका answer मैं आपको बता दू, 49 का, 49 का ए आंसर होगा, लंबे वे गुंगराले chips यहाँ पे चिपड लिखा दोस्तों यह हमारा जो है, इसको आप chips पढ़ें, CHIP, chips भी हम बोल सकते हैं, तो chips हमारे होते हैं, जो है मर्दु सबात में निकलते हैं, लंबे गुंगराले chips निकलते हैं, बिलूरं के, ठीक है, अब ध्यान से image को भी देखते रहे हैं जो चोटी उटी में image बना देता हूं तो एंगर पेट में हदी हम salute जो होते हैं इस टाइप से हमारी salute बनी होती है इनका जो उदेश्य होता है वो क्या होता ये पूछना चाहरा है तो 50 का answer होगा देखे T है bolt को समया जुद करने के लिए यहाने की यहां जो हम कोई भी अपना job को रखते हैं इसके side में तो वह उसको clamp करने के लिए जो है इसमें bolt के स्थान दिये जाते हैं तो इसका answer हमारा 50 का D जो है right answer होगा इसके बाद हम चलते है next questions पे next questions 51 questions है 51 questions भी important है देखी क्या कहरा है कि वह दिसा जिसमें एक खरात करो slide चलता है वह है तो मैं आपको इसका answer ही डारेक्टी बताता हूँ 51 का 51 का है कि अक्ष के लंबत वो है जो है अक्ष के लंबत चलती है इस type से ठीक है तो आप इसे याद रखें 20 का answer होगा इसके बाद हम चलते है next questions 51 questions 52 questions पे 52 questions snap gauge से है तो snap gauge की आकर्थी अंग्रेजी वनमाला के किस अक्षर के सामान होती है तो options D C D जो है O दिया है तो मैं आपको उसका answer हूँ C आकर की होते है snap gauge हमारा इस type का होता है इस type का हमारा snap gauge होता है जिस बेकी go और node को यहां पर बने होते है job को check करने के लिए snap gauge को द्वारा हम external dia को जो है आसानी से किसी भी job का check कर सकते हैं चलिए इसके बाद चलते है 53 questions पे 53 questions देखे क्या निकल कर आता है कि questions है कि निमलिकित में से कौन सा face plate का इस्तेमाल किया जाने वाला उपसाधन है 53 का मैं आपको डारेक्टी answer ताता हूं इसका answer है all options कैसे angle plate भी है clamp भी है step block दोनों तीनों का ही use करते हैं face plate के साथ face plate के साथ जब कोई job को clamp करना हो तो यहां पर d options लगा देंगे right answer हो जाएगा इसके बाद हम चलते है next questions पे कि 54 questions 54 questions देखे क्या निकल कर आता है 54 questions जाने कि निमलिकित में से कौन सा operation लेत सलंगन की मदद से लेत machine को किया लेत machine पर किया जा सकता है तो यहां पर अलग की मदद से कौन सा operation किया जाता है इसके बाद हम लगाते है questions का मैं आपको answer आता हूं 54 questions देखे क्या निकल लगाता है 54 का जो answer है हमारा taper turning milling और grinding all options यह सारे ही ठीक है इस questions के according for friends 44 का answer होगा right जो है D answer होगा इसके बाद हम चलते है 55 questions पर 55 questions भी important questions है questions क्या है आप सामने देखे हैं कि यहां पर क्या रहा है कि एक bench wise की jaw plate निर्मित होती है निकि bench wise की jaw plate कि मेटल की बनी होती है तो आपको direct इसका answer दनो tool steel की bench wise की jaw plate जो है पनी होती है जो इस type की jaw plate होती है जिसके बीच में हम job को पकड़ते हैं ठीक है तो इसके बाद हम चलते है next जो है questions 55 पर 56 questions 56 questions को आप ध्यान से देखें questions क्या है कि निमलिकित में से किस gauge का उपयोग बारी व्यास को मापने के लिए किया जाता है तो यहाँ पर आप बारी व्यास को यदि हमें चेक करना हो तो मैं आपको इसका answer दो snap gauge का यूज करते हैं देखें मैं आपको बताया c akar का जो हमारा होता है और इस type का मुझे कोई job check करना है तो मैं इसका व्यास जो है जो व्यास है इसका चारएं तरफ जो घूत गूम रहा है तो वो हम snap gauge से check करेंगे तो इसलिए इसका answer होगा चले इसके पार हम चलते है next जो है 57 question से 57 question से sign bar से कि sign bar को कैसे nezdbbिस्ट किया جाता है तो sign bar को कैसे निडिस्ट किया जाता है यानि कि specified किया जाता है या इसका size लिया जाता है तो इसका जो answer होगा 57 कप हमारा होगा B roller के केंदर के बीच की दूरी से कैसे मैं आपको बता दूँ यह हमारा मालिय sign bar है जिसमें जो दो roller लगे होते हैं इस type से आपने देखा होगा sign bar तो इसका हम जदी size लेंगे तो यहां से जो इसका point है sign bar का और यहां से जो point है इसके जो हम लंबा ही ना अपले जैसे कि 250 बैटी तो हमारा 250 mm यहां पर hole भी होते हैं किसी जोब को करने के लिए 3-4 hole बने होते है sign bar में तो sign bar का questions भी clear होगा होगा इसके बाद हम चलते हैं 58 questions 58 questions देखे क्या कहता है 58 questions है कि एक page दार assembly में male और female दागे के बीच संपर्क पर रहता है तो male और female के बीच कौन सा part संपर्क में रहता है यह questions पूछेंग जा रहा है तो इसका answer होगा flank प्लैंक क्या होता है जो हमारी friends thread होती है इस type से में आपको बता दूँ यह माल लिया हमारी threads है तो threads के जो हमारा हिससा होता यह वाला side वाल आप देख रहे हैं यह हमारा force of flank होता है इसको hem flank बोलते हैं यह हम बोलते हैं इसको side ठीक है कि बीएस चूरी में का अंतरकत को होता तो फिस फोलजो एंगल उता है वह 5 पंड लिए होथा है चाहिए वह बीएस पूछें जाहिए वह बीएस डब्लू पूछें तो यहाँ पे बीस अपैस ब्रितिस स्टेंडर जो है यह हमारी थेड होती है fine thread और British standard widthward thread होती है और BSP भी यह होती है जो कि BSP में आपको बता दूँ BSP British standard pipe thread होती है जिसका एंगर 55 degree रखा जाता है तो इसका answer फिलाल के लिए 55 हुआ इसके बाद हम चलते हैं 59 के बास 60 questions पर 60 questions देख लेते हैं 60 questions है कि निमलिकित में से कौन सा एक taper turning विदी है तो taper turning की यदि हम बात करें यहाँ पर हम आपको इसका direct answer बताता हूँ प्याले तो D इसका answer होगा compound dash विदी से भी कर सकते हैं तो इसको आप याद रखे questions जो है काफी important है इसके बाद हम चलेंगे next questions पर questions आपके सामने screen पर है questions क्या है देखे पढ़े इस questions को questions 61 है कि निमलिकित में से शीतक का उपयोग करने का उद्देश है क्या है तो 61 questions में जो इसका answer होगा तो इसका answer friends मैं आपको बता दूँ इसका answer है cutting up करन तता कारे खंड को ठंडा करना तो यहां पर cooling करता है वह अपने cutting tool होता है और work piece को equipment को ठंडा करता है चलिए इसके बाद हम चलते है 62 questions पर 62 questions भी आपके सामने है जो की एक late machine से questions है यहां पर क्या रहा है कि बाहरी चूड़ी खालिसतन के मध्या उत्पादत की जाती है और late machine भी दिया है options real machine grinding और pipe cutter दिया है तो यहां पर इसका अंसर होगा late machine late machine के द्वारा हम इस option के हिसाफ से बाहरी चूड़ी काट सकते हैं इसके लावा हम die के द्वारा भी बाहरी चूड़ी को असानी से काट सकते हैं friends इसके बाद हम चलते है next questions next questions 63 questions में देखे क्या करा है यहां पर कहरा है कि screw jack में किस प्रकार की चूड़ी होती है तो screw jack में आपको बता दूँ यहां पर हमारा square चूड़ी होती है screw jack में अंदर square thread पाई जाती है इसके बाद हम चलते है 64 questions देखे 64 questions में क्या निकल कराता है तो यहां पर snake की प्रात्मिक्ता कार रहे है जो snake का प्रात्मिक कार रहाव क्या है आपको यह देखना इस टाइप से पढ़ना होगा तो वह हमारा है घिसावाट को कम करना reduce wearing तो है यानि कि घिसावाट को कम करना घर्षन को कम करना friction को कम करने के लिए हम इसका जोए use करते हैं इसके बद हम चलते है 65 questions 65 questions निकल कर आता है कि 65 है कि किस उपकरण के tool या खराबी से बचाने के लिए किये गए अनुश्रण कर रहा है का खालिस्तान कहा जाता है यानि को खालिस्तान कहा जाता है तो 65 का अंसर होगा हमारा D निवारक अनुश्रण अनुरक्षण यानि कि preventive maintenance होता है ये इसका अंसर D होगा चलिए इसके बद हम चलते है next questions पे तो सारे questions important है आप चाहे तो इन एक बार नोट भी करेंगे तो उससे भी आपको questions याद जाएंगे 66 questions देखे ध्यान से आप क्या कहा जा रहा है कि निम्लिकित में से कौन सा लेत उपसाधन टर्निंग के दोरान केंद समर्थन का अलावा एक लंबे पतले कारे को अतरिक्त सारा देता है तो 66 का जो आंसर होगा हमारा होगा study rest study rest इसका अंसर है जो कि लंबे जोब को सारा देने के लिए लिर्थ मिसिन पर study rest का यूज़ करता है study rest कई परकार के होते हैं यह मैं आपको काफी बार वीडियो में बदा चुका हूँ चलिए इसके बाद 67 questions है कि एक nerling एक परकार का operation है जिसके द्वार आने कि हमारा जैसा job होगा उसी परकार की हम forming tool को बना लेंगे और आसानी से नर्लिंग कर सकते हैं यह questions भी काफी important है इसके बाद हम चलते है 68 questions भी इंपोर्टेंट है तो यहाँ पर क्या कहने चाहरा है कि single point tool का प्रियोग खराद पर चूड़ी काटने के दुरान tool को खालिस्तान के जाने पत्मे बाद है मैं आपको उपर बता चुका हूँ तो इसका answer होगा 69 का helix answer है तो यह questions 2-3 questions repeated questions हो चुकी है कोई problem नहीं है आपको याद हो जाएगा तो questions 17 देखे क्या कहा रहा है कि एक खराद बार multi star 2D काटने के लिए किसका प्रियोग करेंगे तो यहाँ पर फिर से मैं आपको उता दूँ इसका single point और हम चेजर का use भी questions में करते हैं दो दो questions जो है repeated हो चुके है no problem आपको याद रखने है questions तो 71 questions देखें यह जो hammer का questions आ गया है तो यहाँ पर देखी ball pin hammer कह रहा है question दिरसाएगा ball pin hammer में level जो P हमारा जो A है देखी फिरेंट यहाँ पर B लिखा है इसको आप A मान सकते है जो भाग है इसको क्या कहते है यह options के साफ से जलें तो हम इसको pain कहते है तो pain होता है नीचे वाला face होता है यह हमारा चिक होता है यहाँ पर हमारी वेज लगे होती है तो इस step को इसको याद रखें यह हमारा handle होता है चलिए इसके बाद हम चलते है next questions 71 questions पर So friends next 71 के बाद हम चलते है 72 questions पर 72 questions देखे क्या कहता है कि यहाँ पर चीतर दिखाया गया जिसमें की एका भाग पूछा यह क्या है हमारा ठीक है यह जो हमारी दे रखें इसका है इसे हम friends ribs बोलते हैं इसको आप याद रखें यह हमारी rib है तो यह questions मैं आपको सोटों बता रहा इसको मैं इस पर गयर कहेंगे यह आप याद रखें छोटा सा चीतर है और यहाँ पर फिर से एक चीतर वाला questions है 74 questions तो यहाँ पर X कह रहा है कि यहाँ पर यह पूली का सेट दिखाया गया है तो यहाँ पर driver लिखा है यहाँ पर driven लिखा है और यह क्या है तो यह जो हमारी यहाँ फ्रेंट्स यह हमारी जो की पुली है आप इसे जाड़ रखें डी इसका अंसर होगा 74 का चलिए 74 के बाद चलते 75 questions पर तो 75 questions भी काफी बार एक्जाम में पूछा गया है बैबिट मेटल एलोई है तो बैबिट मेटल जो एलोई है वे टीन एंटी मिनिल कोपर का तीन questions पर 76 के बाद चलते हैं 77 questions पर 77 questions है half round no chisel का angle कितना होगा वो 45 degree कर रखा जाता है इसका अंसर C होगा चलिए इसके बाद थोड़ा में थोड़ा चल्दी कर रहा हूं क्योंकि continue बोलने पर काफी problem होती है तो 78 questions देखते हैं कहता है कि gunmetal में जो है copper team और खालिसतन होता तो gunmetal में copper team और zinc की मातरा पाई जाती है ठीक है तो 88 जो है 10 और 2 इसकी मातर रखी जाती है इसके बाद हम चलते है next 79 questions 79 सेपर को रोका जाता है देखिए question काफ important है सेपर को हम return stock में करते हैं जबकि forward stock में दातु को काटती है तो A इसका answer होगा चले इसके बाद हम चलते है next 18 questions पे तो 20 questions और है इस वीडियो के तो कारे के रूसर जो है medium carbon steel के blade की pitch और दातों की संक्या कितनी होगी वह हमारी B होगी एक और 24 होती है यह मैं आपको काफी बार exam में बता चुका हूँ और हमारी idea mechanical trade में इसका पूरा का पूरा चार्ट दिया गया है आपने यदि वो नहीं पढ़िया तो उसको भी पढ़े application पे वो चीज जो हमने डाली भी है चलिए 81 questions है कि वरम thread का angle पूछ रहा है तो 29 degree होगा friends 81 questions का 29 degree answer होगा इसके बाद हम चलते है next जो है questions पे 82 questions 82 questions देखी यहाँ पर क्या गयाना चाहरा है कि यहाँ पर कहरा है कि किसी छड़की घड़ी पूर्जे का रिध है उत्पादन करने म machine करने के लिए सबसे अच्छी machine है तो यहाँ पर जो answer होगा friends इसका हमारा होगा 82 का जो answer है यह questions काफी बार है exam में जो है ऐसी इस type से भी पूछ लिया था इसके बाद है 84 जैनी कैलिपर का यहां पर उप्योग पूछ रहा है तो जैनी कैलिपर का राउंड बॉर का केंडर यान की center निकाल लिए गोल्ड जोप का center निकाल लिए हम यूज करते हैं तो C इसका answer होगा चलिए इसके बाद हम चलते हैं 85 questions 85 questions देखे ते कहां कहता है कि य 85 का answer है हमारा C square इसका answer होगा 85 का 85 का बाद हम चलते हैं next questions 86 questions 86 questions क्या है निकल कर दाता देखो 86 questions काफी important है तो 86 questions है हमारा कि यहां देखे यह दिखा है कि संकीचित लोहे को आरी काटने के लिए किस whole end का उपयोग किया जाना चाहिए तो मैं आपको इसका answer उता दूँ यदि हमें कोई हमें जो संकीचित मतलब दोस्ते हैं यहां पर देख सकते हैं इसे बोलते है कास्टारन को दिए ह में काटना है कोई operation करना तो हुआ पर dry air का यूज़ करते हैं तो 86 का answer हुआ भी इसके बाद हम चलते हैं 87 questions पे 87 लेट मसीन से questions तो questions को आप पढ़ें यहां पर क्याकर नचरा है कि लेट पर विशिस्ट कर रहे करने के लिए spendle sleep को spendle nose पर assemble किया जाना है sleep में खालिसान होता है तो 87 का यहां पर भारी तदा भीतरी most पर पाई जाती है तो यह इसका answer होगा options आप पढ़ सकते हैं वीडियो का pause करके 88 questions 88 questions का है कि यहां पर देखें रैक पिनियन का उपयोग किया जाता है तो रैक पिनियन का उपयोग जो है a options a जो answer होगा circular motion से reciprocating machine के लिए जो हम रैक और पिनियन का यूज करते है 88 questions का a answer होगा इसके बाद हम चलते है 89 questions पर 89 questions देखें आप फिर से questions important है कि लंबे शाफ्ट को सारा देने के लिए इस थरत रखने है तो कौन सी यूगती अपनाई जाती है तो coupling इसका answer होगा bearing ना लगा रहा है ना ही gearing लगा खाए तो इसका answer मैं आ आपको directly answer दो पिछ वरत्या अनुदेशक के जो है इसका answer होगा बी चलिए इसके बाद हम चलते है next जो है questions पर कोई भी questions आप समय ना है तो आपनी WhatsApp पर message करके पूछ सकते है 91 questions देखें क्या कहता है कि hexagonal socket head bolt का head fit करने के लिए क्या किया जाता है तो 91 के जिए हम बात करें तो इसमें और extra hold करें यह वाला तो यहां पर है कि हमारा head set हो जाता है चलिए इसके बाद हम चलते है next जो है questions 92 questions पर 92 को यहां पर कहा रहा है कि पानी का विल्लियन मिसरन पूछ रहा है कितना होता है पानी का जो विल्लियन मिसरन होता है कभी हम बर्क करते हैं तो एक अनुपाद 20 जो है रखा जाता है डियर्डियो में अभी एक्जाम में questions पूछा गया था लियमर्स पूछा गया था इसके बाद 93 questions 93 questions देगे important questions है यूनिट से questions है कि एक मील बराबर होता है तो यहां पर 1760 yard यानि कि 1760 ज्याज होता है चलिए 93 के बाद चलते हैं इन 4 options में से जो right answer है हमारा C है 95 इसके बाद हम चलते है 95 के बाद 96 questions पर 96 questions भी देख लेते हैं क्या करता है कि यहां पर कर रहा है कि caliper का माप लिया जाता है तो caliper का जो माप लेते हैं हम रिविट के center से lag के point तक लेते हैं C इसका answer हो का दे कि हमारा caliper इस type से होता है तो यहां पर जो इसके रिविट होती है इसके रिविट के center निकाल ले और यह हमारा leg के point तक की दूरी को ले ले तो यह हमारी जो यह लंबाई होती है caliper की 96 का answer C है friends इसके बाद हम चलते है next जो है 97 questions पर 97 questions भी हम देख लेते हैं क्या निकल कर आता है कि caliper पर new thumb map क्या है तो caliper पर new thumb map जो होती है वो point five होती है जो हमारी steel rule की होती है friends वह हमारी इसकी जो है list count होती है इसके बाद हम चलते है नेक्स जो है 97.98 questions यह second last question ना इस वीडियो का तो हमारा 99 98 questions देखें क्या कहता है कि यहाँ पर HSS कह रहा है यानि कि high speed steel cutting हो जा रखी सरचना में 18 अनुपात 18 ratio 4 ratio 1 के उपात में है तो इनमें 18 का संकेत है तो यहाँ पर 18 पूछ रहा है तो 18 option के according चलेंगे आप देखें chromium लिखा tungsten, cobalt और vanadium लिखा है तो 18 होता हमारा tungsten जबकि chromium होता है हमारा friends 4 और vanadium होता हमारा exam में में इसはいp hè Zac exam में तो यहां पर level a बाग है वो पूचेंच रहा है क्या यह बर्म कि लिखा रहा लिखा रेक लिका इसको आंसर honour 99 का वह हमारा अगा बी वर्म मुंसे कहते हैं तेकि यह हमारा होता है यह हमारा यह हमारा यह हमारा होता है हासभरा इसका अर्णी जो Mind is इसका देखे फ्रेंट्स मैप होता है तो यह इसका C आंसर होगा रेक क्या वह लेकिन सम्हें रेक बोलेंगे इसके पाद हम जलते हैं लास्ट कोश्टन्स पर इस वीडियो के तो 100 कोश्टन्स लगबर आपके पूरे हो जाएंगे इस वीडियो में इस वीडियो में अपको बताई हैं यह सारे इस टाइप की वीडियो को आपको काफी सारी इस प्लासिस मिलते रहेगी तो आप ज़्याद़ जब हमाई rating करें application को और इन सभी questions को जरूरी याद करें तो friends इस वीडियो में इतने ही था next video साथ मिलते हैं तब तक friends आप सभी बनी त्यारी करते रहें और सारी वीडियो को watch करें अराम से देखें ध्यान से देखें तब ही आपको यह समझ में आएगा जरूरी वेडियो यह समझा आपको यह समझा इस देखें जरूरी वेडियो